दुर्ग के गया नगर क्षेत्र में कुत्ते व सांड का दिन ब दिन आतंक बढ़ता जा रहा है। एक ही दिन में एक दर्जन से अधिक लोगों को आवारा कुत्तों ने काटा है। दुर्ग के गयानगर वार्ड चार में आवारा कुत्तों के द्वारा स्कूली बच्चों पर हमला कर काटे जाने का मामला सामने आया है। इसी कड़ी में मिली जानकारी के अनुसार एक आवारा कुत्ते ने दो घंटे के अंदर एक दर्जन से अधिक लोगों को काट लिया, जिससे पूरे मोहल्ले में आवारा कुत्ते के नाम से दहशत फैली हुई है। इसकी शिकायत वार्ड की पार्षद लीना दिनेश देवांगन ने निगम आयुक्त लोकेश चंद्राकर सहित निगम अधिकारियों से की है। इसी प्रकार वार्ड में सांडों से भी लोग काफी परेशान हैं। ऐसी स्थिति कमोबेश शहर के सभी वार्डों में है, जहां लोग गलियों व सड़कों में झुंड के झुंड में बैठे कुत्ते व सांडों के कारण हादसे का शिकार होते जा रहे हैं। फिर भी निगम प्रशासन द्वारा इसके रोकथाम के लिए कोई ठोस उपाय नहीं किया जा रहा है, जिस पर निगम के पूर्व सभापति दिनेश देवांगन ने निगम प्रशासन पर हमला बोलते हुए कहा कि आवारा कुत्ते व सांडों से लोग परेशान हैं, फिर भी निगम के सत्तासीन कांग्रेसी पार्षद बेपरवाह हैं। ताज़ा घटनाक्रम में पहली घटना गया नगर गली नंबर तीन स्थित परमेश्वरी विद्यालय के पास हुई है, जहां कक्षा छठवीं व सातवीं की परीक्षा देकर निकल रही छात्र छात्राओं के पैरों को आवारा कुत्ते ने काट लिया। इसके बाद कुत्ते ने दूसरे गली में खड़े अलग अलग दो युवाओं को भी काटा। साथ ही लोगों के दौड़ाने पर सब्जी और फल बेचने निकली महिला को भी काट लिया। इसके थोड़ी दूर में घर के सामने खेल रही तीन वर्षीय बालक के पीठ को भी काट दिया और गहरा घाव कर दिया। कुत्ते के काटने से लगातार लोग प्रभावित हो रहे हैं। वार्ड पार्षद को इसकी जानकारी मिलने पर उन्होंने वार्ड के सफाई कर्मियों को पकड़ने भेजा, किंतु कुत्ते काबू में नहीं हुए और डॉग कैचर की टीम बुलवाकर पकड़ाया गया। इसी प्रकार सांडों के आतंक से भी लोग परेशान हैं। वार्ड सहित अन्य गलियों में भी झुंड के झुंड में बैठे गाय और सांड आपस में झगड़ने व आम लोगों पर अकस्मात हमला करने से भी परेशान हैं लोग। इस संबंध में पूर्व सभापति दिनेश देवांगन ने अपनी प्रतिक्रिया दी।
पूरे शहर में कुत्ते और सांडों से शहर की जनता परेशान है। कल हमारे वार्ड क्रमांक चार गया नगर में करीब करीब एक दर्जन बच्चे सहित बड़ों को कुत्ते ने काटा है और एक ही दिन में करीब एक दर्जन लोगों को काटना बड़ी बात है। एक जो कुत्ता था, लगातार जो परमेश्वरी विद्यालय से परीक्षा देकर निकल रहे दो बच्चे थे जो छठवीं और नौवीं कक्षा में पढ़ते थे, एक बच्चे तीसरी कक्षा में पढ़ते थे। ये बच्चे जो स्कूल गए थे, इन्हें तुरंत काट दिया वहीं पर। उसके बाद जो सब्जी बेचने वाली थी उनको काट दिया। उसके बाद कुछ लोग जो राहगीर थे वहीं पर, उसी वार्ड के जो आ जा रहे थे, उनको दौड़ा दौड़ा काटा और काटे भी बेदर्दी से। एक तीन साल के बच्चों को काटा। इस तरह से लगभग एक दर्जन लोगों को कुत्ते ने बेदर्दी से काटा है। इसके बाद जानकारी मिलने पर हम लोगों ने नगर निगम के कर्मचारी को बुलाया, कुत्ते को पकड़ने का प्रयास किया। लगातार प्रयास करने के बाद, उच्च अधिकारी को शिकायत करने के बाद कहीं जाकर दोपहर बाद कुत्तों को पकड़ा गया। इसी प्रकार सांडों का आतंक है। आया दिन सांड किसी को भी मार देते हैं, कहीं भी लड़ झगड़ते हैं और सांडों का आतंक इतने हैं कि चौक चौराहा में पूरे लड़ते झगड़ते राहगीर गिर जाते हैं और रात के समय और शाम के समय तो कुत्ते से परेशान है। कोई किसी क्षेत्र में गुजरता है, कुत्ते दौड़ा के काट देते हैं। ये बेहद दुर्भाग्यजनक बात है। जब से नगर निगम में कांग्रेस की परिषद बैठी है, तब से लोग कुत्ते सांडों से परेशान हैं। एक तरफ मूलभूत सुविधा के लिए लोग तरस रहे तो दूसरी तरफ कुत्ते और सांडों से लोग निजात पाना चाहते हैं। हमारी भाजपा की पूर्व परिषद ने जो डॉग हाउस बनाया था, वहाँ पर आईआईटी लग गया है और आईआईटी के बदले हम लोगों ने जो प्रयास किए थे, वहाँ कोनारी बरदा में ज़मीन भी मिला था। लेकिन दुर्भाग्य सत्ता बदलते ही कांग्रेस के परिषद ने अपने बजट पर भी इसको उल्लिखित करता है, लेकिन कुत्तों का बधियाकरण या नसबंदी की दृष्टि से या कुत्तों की समस्या से निजात कराने के लिए कोई कार्य नहीं करता। आपको याद होगा कि पहले इन्होंने घोषणा किया था कुत्तों का नसबंदीकरण वाला, लेकिन नसबंदीकरण में किस प्रकार से घोटाला हुआ ये जग जाहिर है। सदन में इस मुद्दे को लेकर भाजपा पार्षदों ने लगातार आवाज़ भी उठाए और ये पाया गया कि कुत्ते की जिस प्रकार से नसबंदी की जा रही और उससे कहीं ज़्यादा बिल की इन लोगों ने आहार कर आहरण कर रहे हैं। ये पूरी समस्या शहर की है। भाजपा के सभी पार्षद और जनप्रतिनिधि और हम सब मांग करते हैं कि कुत्तों से और सांडों से शहर की जनता को निजात दिलाया जाए, वरना भाजपा आंदोलन करेगी।
ग्रैंड ACN न्यूज़ के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की रिपोर्ट।